हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल में हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आज के इस कार्यक्रम में आपके साथ मैं बात कर रहा हूं आपके मासिक राशिफल मार्च 2022 को लेकर के। लेकिन राशिफल की चर्चा करने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित नहीं है, ये पूर्ण रूप से लगन राशि पर ही आधारित है। और इससे पहले कि हम आप इस चर्चा को आगे बढ़ाएं, अब हम बताना चाहेंगे कि आज जो हम बात कर रहे हैं ये आप इस कार्यक्रम में ये धनु लगन राशि के जो जातक हैं, यानी कि सेजिटेरियस असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं, उनके मासिक राशिफल मार्च 2022 के विषय में बात कर रहे हैं। और ये राशिफल क्या कहता है आप धनु लगन के जातकों के लिए, ग्रहों की स्थिति क्या कहती है, ग्रहों की स्थिति क्या है, कैसी है, इसके सारे चीज़ों के विषय में आपके साथ बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि आपके चार्ट में ग्रहों की स्थिति किस प्रकार की है। तो सबसे पहले राहु अपनी मित्र राशि वृषभ में छठे भाव में बैठे हैं आपके कुंडली के, और केतु जो हैं अपनी मित्र राशि वृश्चिक में द्वादश भाव यानी कि ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए हैं। मंगल, बुध, शुक्र और शनि ये चार ग्रह आपके चार्ट में सेकंड हाउस में मकर राशि में बैठे हुए हैं, जिसमें मंगल यहाँ पर उच्च की स्थिति में है, शनि अपने स्वयं के घर में बैठे हुए हैं और बुध और शुक्र भी इसी घर में बैठे हुए हैं। लेकिन बुध जो है वो 6 मार्च को इस सेकंड हाउस से मकर राशि से अपनी निकल करके जो इनकी सम राशि है थर्ड हाउस में इनका प्रवेश होगा अपनी सम राशि कुंभ में। यहाँ पर पहले से ही सूर्य और गुरु विराजमान है और गुरु अस्तावस्था में यहाँ पर चल रहे हैं। और जब बुध यहाँ पर आएंगे 6 मार्च को, तो यहाँ पर आने के बाद 19 मार्च को ये अस्त भी हो जाएंगे और 24 मार्च को फिर ये यहाँ से भी निकल जाएंगे थर्ड हाउस से, कुंभ राशि से। ये अस्तावस्था में ही निकलेंगे, फोर्थ हाउस में चले जाएंगे मीन राशि में, जो इनकी नीच राशि है, वहां जाकर के ये नीच के हो जाएंगे। और सूर्य इनसे पहले यहाँ आ चुके होंगे, 14 मार्च को ही वो तो थर्ड हाउस से निकल जाएंगे अपनी शत्रु राशि कुंभ से, और वो चतुर्थ भाव में मीन राशि में अपनी मित्र राशि में आ चुके होंगे बुध के आने से पहले, क्योंकि बुध यहाँ 24 को आएंगे, वो 14 तारीख को आ जाएंगे। शुक्र जो हैं, जो सेकंड हाउस में बैठे हैं मंगल शनि के साथ, ये भी 31 मार्च को यानी कि माह के अंतिम दिन ये भी सेकंड हाउस मकर राशि से निकल करके अपनी मित्र राशि कुंभ में थर्ड हाउस में इनका प्रवेश हो जाएगा। तो ये थी ग्रहों की स्थिति जो आपको हमने अभी बताया, जिसके विषय में अब आपको बताना चाहेंगे कि इन ग्रहों की स्थिति के आधार पर आप धनु लगन के जातकों पर भिन्न भिन्न क्षेत्रों में किस किस प्रभाव, किस किस प्रकार के प्रभाव देखने में आ सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो आपसे बात करेंगे, आपके प्रोफेशन करियर को लेकर के बात करेंगे, आपके कार्य क्षेत्र को, रोजगार या व्यापार जो भी है उसकी बात होगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा, आपके ऊपर शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण चल रहा है, उसका प्रभाव बना हुआ है। और क्योंकि शनि वहीं पर बैठे हैं तो अचानक आप सेकंड हाउस में ही बैठे हैं, आपके चार्ट में भी। तो क्या है कि देखिए यहाँ पर क्या होगा, अपने प्रोफेशन की लेकर के मैं कहता हूँ, कई दफ़ा कुछ ऐसा भी हो सकता है, वैसे तो आप सॉफ्ट स्पोकन हैं, लेकिन मैनी टाइम्स ऐसा होगा मोर ओवर कि आप सॉफ्ट होते होते किसी भी बात, कहीं चर्चा चल रही है, बातचीत हो रही है, एकदम थोड़ा सा रिजिड हो जाएंगे और मुंह से एकदम बिल्कुल एक स्ट्रेट फॉरवर्ड वाला बिहेव आप करेंगे, जो मतलब जो जवान पे आ गया बोल दिया, सामने वाले के ऊपर उसका किस प्रकार का प्रभाव पड़ रहा है, आपके बोलने का क्या असर हो रहा है, नहीं हो रहा, इससे कोई लेना देना नहीं हमें, हमें जो बोलना था बोल दिया, हम तो साहब हमें इधर उधर की बात नहीं आती, हम तो सीधे सीधे बोलते हैं, जो भी, ये इस तरीके का रहेगा। लेकिन इस तरीके की बातों से होता क्या है कि व्यक्ति को पता नहीं लग पाता कि क्या बोल गया वो, और सामने वाला व्यक्ति जो है उसको वो चीज़ हर्ट कर जाती है कहीं ना कहीं, ये चीज़ हमें पता नहीं लग पाता और बाद में फिर उस वो व्यक्ति हमसे दूर होता जाता है या जैसा भी उसका बिहेवियर होता है हमारे प्रति, तो इससे हमें नुकसान ही है। तो हमें बोलने के टाइम पर सोच समझ के बात करनी चाहिए। और यहाँ पर आप धनु लगन के जातकों के, के चार्ट में जो ग्रहों की स्थिति है वो तो बहुत ही ज़्यादा इस बात का इशारा कर दे रही है। खैर, इस बात का आपको ध्यान रखना है अपने कार्य क्षेत्र में भी, चाहे आप परिवार में हैं या जहाँ पर भी हैं, बहुत सॉफ्ट रहिएगा, बिहेवियर अपना बहुत मिलनसार रखिएगा, तब जा कर के कुछ चीज़ें चलेंगी, और नहीं तो बैठे बैठाए मानसिक समस्याओं का शिकार हो जाएंगे। और जैसा मैं अभी आपसे कह रहा था कि भाग्य का साथ भी आपको पूर्ण रूप से मिलने वाला है। कब तक? चौदह मार्च तक। आप अपने कार्य क्षेत्र में खूब आसानी के साथ आगे बढ़ेंगे। चौदह मार्च तक आप सफलता हासिल करेंगे, आप उन्नति करेंगे और जो भी कार्य करेंगे वो आपके संपन्न होंगे। आपका प्रभुत्व छाया रहेगा, आपका वर्चस्व बना रहेगा। छोटे बड़े जूनियर सीनियर सब आपकी बातों पर पूरा गौर करेंगे, पूरा ध्यान देंगे, आपकी बातों को सुनेंगे, आपके कार्यों को अप्रिशिएट करेंगे। तो ये बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलेंगे अपने कार्य क्षेत्र में। लेकिन हाँ, चौदह तारीख के बाद थोड़ा सा उसमें कमी आएगी, लेकिन कुछ ही समय के लिए कमी रहेगी ये चार पाँच दिन के लिए। जैसे ही 19 मार्च को बुध अस्त हो जाएंगे, थोड़ा सा दिक्कत तो आएंगी 19 मार्च से, लेकिन ये एक आध हफ्ते के लिए 19 से 24 मार्च के बीच में थोड़ी सिचुएशन जो है थोड़ा अधिक चैलेंजिंग हो जाएगी आपके लिए। लेकिन 24 मार्च से और माह के अंत तक फिर दोबारा से आप अपने कार्य क्षेत्र में, मतलब अपने आप को काफ़ी कंफर्ट जोन में फील करेंगे कि भाई अब मैं ठीक हूँ, सही जगह हूँ, मतलब सही चल रहा है सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा महसूस करेंगे। सुख सुविधाएं और वित्तीय स्थिति आपकी कैसी रहने वाली है? वित्तीय स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, धन का आगमन पूर्ण रूप से रहेगा, धन की आप चाहेंगे तो अच्छी तरह से सेविंग भी कर पाएंगे। प्लानिंग अगर करेंगे प्रॉपरली तो धन का इन्वेस्टमेंट हो या धन की सेविंग हो, वो भी आपकी सही तरीके से हो पाएगी। और जहाँ तक सुख सुविधाओं का सवाल है, सुख सुविधाओं का लाभ उठाने में थोड़ा सा कमी रहेगी, आप वंचित रहेंगे, उठा नहीं पाएंगे सुख सुविधाओं का पूर्ण रूप से लाभ। यहाँ पर ये चीज़ आपको इस मार्च के महीने में इस कमी का एहसास भी होगा। कारण कुछ भी हो सकता है। कारण मतलब यही होगा कि आप अपने कार्यों, आपका शेड्यूल जो है बहुत टाइट हो, बिजी हो, आप व्यस्त ज़्यादा रहें, ये भी एक वजह है। और अब बात करेंगे आपसे प्रेम संबंध और वैवाहिक संबंधों की, कि इस माह मार्च में आपके प्रेम संबंध क्या रहेंगे। बहुत अच्छे रहेंगे प्रेम संबंध आपके, बहुत अच्छे रहेंगे। और ये मैं आपको बताऊं कि एक मार्च से छः मार्च के बीच तो शादी का अगर कोई प्लानिंग है तो उसमें भी आप आगे बढ़ सकते हैं। हालांकि उसमें थोड़ी अड़चनों का सामना करना पड़ेगा आपको, लेकिन ये छः मार्च तक का ही योग है विवाह का, वो भी थोड़ी अड़चनें ज़रूर हैं, ऐसा नहीं है कि सब कुछ बहुत स्मूथ है। तो उन चीज़ों के लिए भी आपको अपना पूरा माइंड सेट करके चलना पड़ेगा कि इन चीज़ों को मुझे फेस करना है, कुछ परेशानियाँ आएंगी। लेकिन अगर आपने डिसाइड कर रखा है तो छः मार्च तक आप कर सकते हैं शादी, नहीं तो रिलेशनशिप तो आपकी बहुत अच्छी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा आपके बीच की अंडरस्टैंडिंग। हाँ, थोड़ा सा दूसरे लोगों से सतर्क रहें, या तो कोई ऐसा कोशिश करेगा कि आपको आपके साथी के साथ देखना पसंद ना करे, वो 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 ना चाहे कि आपके रिलेशन उनके साथ रहें, लेकिन आपके रिलेशन रहेंगे, चाहे कोई बीच में कितनी ही आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट क्यों ना कर दे। विवाहित व्यक्तियों का जो वैवाहिक संबंध है उसकी भी बात हम आपको बता दें कैसी रहेगी। ये आप विवाहित व्यक्ति जो हैं 19 तारीख से अपने आप को मार्च के अंत तक थोड़ा सा संभल करके चलें। आपके वैवाहिक सुखों में कमी दिखाई दे रही है 19 मार्च से माह के अंत तक, तो उपाय आपको देंगे अंत में, वो आप करिएगा तो निश्चित रूप से उसका लाभ मिलेगा।
पारिवारिक संबंधों की बात कर लें, पारिवारिक संबंधों में देखिए, पारिवारिक संबंधों में ऐसा है कि बीच-बीच में संबंधों में थोड़ा सा उतार चढ़ाव जरूर आएगा। हालांकि प्यार मोहब्बत अपनी जगह है, बना रहेगा, लेकिन संबंधों में, और वो भी आएगा सिर्फ किस कारण से, आपके थोड़ा सा स्पष्ट बोलने के कारण। आप कुछ ज़रूरत से ज़्यादा स्पष्टवादी भी हो जाएंगे बीच-बीच में, उसी के कारण ये समस्या खड़ी हो सकती है परिवार के सदस्यों के साथ। तो इन चीज़ों पर थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है यहाँ पर। और शिक्षा की अगर बात करें, शिक्षा के क्षेत्र में कैसा रहेगा, बहुत उम्दा रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं, बहुत उम्दा छात्रों को। थोड़ा सा भी अगर आप गंभीरता से अपनी एजुकेशन को लेंगे तो परिणाम आपके ही हैं, बस बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने जा रही है आपको मार्च के महीने में, थोड़ा सा भी अगर आप गंभीर हुए। संतान की बात करें, संतान की ओर से भी माता पिता को बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी इस माह के महीने में, बहुत अच्छे सुंदर परिणाम प्राप्त करेंगे आप। और स्वास्थ्य कैसा रहेगा, स्वास्थ्य भी आपका अच्छा ही रहेगा। स्वास्थ्य में भी हमें कोई यहाँ पर कोई परेशानी ज़्यादा नज़र नहीं आती है, थोड़ी बहुत बीच बीच में गड़बड़ हो सकती है, लेकिन वो सुधार हो जाएगा। थोड़ा ध्यान रखेंगे, थोड़ा खान पीन का ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा भी केयरफुल रहेंगे तो कोई ज़्यादा समस्या सेहत को लेकर के आपके इस महीने धनु लग्न के जातकों को आने वाली नहीं है। उपाय आपको बता देते हैं क्या करने हैं। देखिए, उपाय सबसे पहले तो आप करें बुध का उपाय, क्योंकि ये आपके प्रोफेशन के भी लॉर्ड हैं और इनकी स्थिति 19 मार्च से बहुत ख़राब हो रही है, 24 मार्च से और भी ज़्यादा ख़राब हो रही है। तो अगर आप चाहते हैं कि कार्य क्षेत्र में समस्याएं या तो बहुत कम आएँ या ना आएँ, तो उसके लिए फिर आपको बुध को सही करना पड़ेगा। उसको सही करने के उपाय यही हैं कि अपनी मौसी, अपनी बहन, बुआ, इनको आप बुधवार के दिन मिठाई हाथों से उनको दें और कुछ अलग से जो भी अपनी सामर्थ्य के हिसाब से उनको कुछ रुपए जरूर दें, बहन, मौसी, बुआ इत्यादि। ये आप काम करें। और बुधवार के ही दिन गणपति जी के श्री चरणों में मोतीचूर के दो लड्डू पान पर, जो पान खाने वाला पान होता है उस पर रख करके चढ़ाएं। ये आप काम कर सकते हैं। और गुरुवार के दिन क्या करना है आपने, गुरुवार के दिन आपने करना है कि शिव सहस्त्र नाम का पाठ करें। शिव सहस्त्र नाम चाहे दस ही मिनट करें। और गुरुवार के दिन बृहस्पति के दिन केले के वृक्ष की पूजा जरूर करें। ये आप काम करें, बस इतने उपाय कर लें, आपका समझिएगा कि बेड़ा पार।
तो ये था आप धनु लगन के जातकों का मासिक राशिफल मार्च 2022 का। आपको पसंद आया तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो वीडियो है ये इसको भी अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें ताकि लोग इसको देख करके सुन करके इससे लाभान्वित हो सकें। और जो बेल आइकन आप देख रहे हैं, जब तक आप ये नहीं दबाएंगे, आप के पास जो भी हमारे अगले कार्यक्रम बनने हैं उनकी नोटिफिकेशन नहीं आएगी, वो प्रोग्राम आप तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो इसलिए अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस अंगूठ जो बेल है उसको ज़रूर पुश करें और उसको दबाएंगे तभी आप आगे के आने वाले प्रोग्रामों का आनंद उठा पाएंगे, उनका लाभ ले सकेंगे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।